नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ दिग्गज एक ऑटो सेक्टर के बारे में, जिसके नाम आप पहले देख चुके हैं टीवीएस मोटर। तो टीवीएस मोटर के बारे में बात करूंगा तो सबसे पहले क्यों बात करूंगा वो बता, बता दूं। पहले तो एक चीज़, कंपनी ने पिछले दिनों में क्वार्टर थ्री का रिजल्ट भी पब्लिश किया, बहुत अच्छा खासा रिजल्ट यहाँ पे कंपनी ने किया। साथ ही साथ दूसरी चीज़, कंपनी ने आ, अच्छा खासा एक अ, इस पिछले मंथ जो जनवरी मंथ ख़त्म हुआ उस मंथ में अच्छा खासा यहाँ पे आ, उसका जो सेल्स है वो भी ग्रोथ किया, तो इसीलिए अच्छा खासा एक परफॉर्मेंस आज के दिन देखने को मिला। तो देखिए मार्केट आ, तो वोलेटिलिटी रहेंगी हमेशा, और मार्केट आज के दिन भी नेगेटिविटी में है, और क्योंकि मार्केट को बहुत अनसर्टिन मतलब कुछ बहुत सारा प्रॉब्लम्स इशू हुआ है, तो इसीलिए मार्केट अभी तक देखा जाए नेगेटिविटी में है। तो इस stock में क्या करना होगा और आप इस stock में क्या करने वाले हैं उसी के बारे में बात करूंगा, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको daily basis stock market information और अपडेट चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के stock के बारे में। तो सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न के ऊपर चला जाता हूँ। यहाँ पे आप चार्ट पैटर्न देखेंगे तो थोड़ा सा आपको क्या देखने को मिला। पहले मार्केट जो ओपन हुआ पिछले दिनों में जो क्लोज हुआ था वो 636 इस रेंज में क्लोजिंग हुआ था, और उसके बाद आ, क्या हुआ, गैप अप में ओपन हुआ। आज के दिन जो ओपनिंग था वो देखिए ओपन हाई है 669, मतलब बहुत अच्छा खासा एक तेजी देखने को मिला। तो इस तेजी के पीछे जो कारण है वो है कंपनी का पिछले दिनों का क्वार्टर थ्री का रिजल्ट। तो रिजल्ट आने के बाद यहाँ पे मैं वीडियो बना रहा हूँ, बहुत, बहुत सारे दोस्त कमेंट करते हैं सर कल रिजल्ट हो गया और आज वीडियो बना रहे हैं। देख, देखिए सर मैं लॉन्ग टर्म निवेशक के लिए वीडियो बनाता हूँ, शॉर्ट टर्म के लिए आपको काम करना है तो नीचे लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इंटरडे काम कर सकते हैं। उस कॉल को आप फॉलो करिए, टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा और सारे के सारे कॉल्स आपको डेली अपडेट्स मिलेगा टाइम टू टाइम। आप एक बार वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो लॉन्ग टर्म निवेशक के लिए क्या करना चाहिए उसके बारे में बात करूंगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए जो पाँच दिन का मैं एक बार चार्ट पैटर्न ओपन कर देता हूँ। तो पाँच दिन में क्या हुआ, कल के दिन क्लोजिंग हुआ था इसी रेंज में, इसी रेंज में कल के दिन क्लोजिंग हुआ था, और आज देखिए किस तरीके से गैप अप में ओपन हुआ, एक अच्छा खासा तेजी यहाँ पे देखने को मिला। तो, तो इस तरीके से चार्ट जो बना है तो ऑब्वियसली कुछ पॉजिटिविटी होगा, इसीलिए आज के दिन गैप अप में ओपन हुआ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी ने जो टू परसेंट का मतलब पाँच दिन में टू परसेंट तक आपको रिटर्न दिया, और एक दिन में आज के दिन ही करीबन तीन परसेंट तक रिटर्न आपको दे चुके हैं। तो उसके बाद थोड़ा सा गिरावट यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग चला था, क्योंकि मार्केट को भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला, मार्केट में भी अच्छा खासा ज़बरदस्त प्रॉफिट बुकिंग चल रहा है, तो इसलिए Nifty Sensex में भी भारी भरकम गिरावट आज के दिन भी देखने को मिला।
तो कंपनी के एक मंथ आपको चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो एक मंथ में आपको देखिए कितना अप्स एंड डाउन देखने को मिलेगा। करीबन वन परसेंट तक यहाँ पे नेगेटिविटी है। और आपको मैं सिक्स मंथ की चार्ट पैटर्न ओपन कर दूं तो सिक्स मंथ में आपको करीबन तेरह चौदह परसेंट तक रिटर्न मिला। और एक साल के बारे में बात करूँ तो एक साल में रिटर्न ना के बराबर है और पाँच साल में आपको देखिए फिफ्टी सिक्स परसेंट का रिटर्न मिला। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ओपन कर दूँ तो मैक्सिमम में फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड परसेंट का रिटर्न। तो कंपनी ने देखिए अच्छा खासा एक तेजी यहाँ पे दिखाया था। उसके बाद 2018 के बाद भारी भरकम ऑटो सेक्टर में गिरावट हुआ, तो इस ऑटो सेक्टर को भी नहीं छोड़ा, तो इस ऑटो सेक्टर भी अच्छा खासा गिरावट देखने को मिला। उसके बाद धीरे धीरे करके फिर से रिकवरी कर रहे हैं। क्योंकि देखिए मैं पहले ही बता चुका हूँ, इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर टीवीएस मोटर भी बहुत बड़ा इन्वेस्ट कर चुके हैं और बहुत बड़ा काम जोर शोर से चल रहा है। तो टीवीएस मोटर एक अच्छा खासा कंपनी है। आप देखेंगे तो टू व्हीलर और थ्री व्हीलर बनाने वाला एक दिग्गज कंपनी में आप बोल सकते हैं। तो तो कंपनी ने किस तरीके से रिजल्ट किया वो सबसे पहले आपको दिखा दूं। तो यहाँ पे मैं रिजल्ट शीट के ऊपर आ चुका हूँ, थोड़ा सा मैं जूम कर देता हूँ। हाँ अब ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कंपनी ने जो रिजल्ट पब्लिश किया वो देखा जाए तो अच्छा खासा रिजल्ट यहाँ पे देखने को मिला। क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट किया, यहाँ पे जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट पब्लिश किया वो बहुत शानदार देखने को मिला। क्योंकि देखिए कंपनी का रिजल्ट ऑब्वियसली देखा जाए तो कंपनी का क्वार्टर थ्री, यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, सेकंड कॉलम में क्वार्टर टू का रिजल्ट और थर्ड कॉलम में क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, वो भी पिछले सालों का। तो यहाँ पे किस तरीके से रिजल्ट हुआ वो आपको एक बार देखना चाहिए। तो तो यहाँ पे देख सकते हैं 5712 करोड़ का टोटल इनकम किया। तो इस क्वार्टर में जो इनकम हुआ वो 5712 करोड़ और पिछले क्वार्टर में जो इनकम हुआ था 5622 करोड़ और पिछले सालों में देखिए 5400 करोड़। तो तो इनकम देखा जाए तो अच्छा खासा यहाँ पे परफॉर्मेंस हुआ। तो इनकम में ही पहले एक पॉजिटिविटी आया। उसके बाद बारी आती है कंपनी का एक्सपेंस। तो टोटल जो एक्सपेंस यहाँ पे देखने को मिला 5300 और पिछले क्वार्टर में था 5200, पिछले साल में था 5042। इसका मतलब कंपनी का जो एक्सपेंस है वो भी यहाँ पे अच्छा खासा देखने को मिला। तो कंपनी का उसके बाद टैक्सेस को पे करना पड़ा। तो टोटल यहाँ पे जो टैक्सेस है, टोटल टैक्सेस उसको कंपनी को पे करना पड़ा। तो टोटल टैक्सेस एक्सपेंस यहाँ पे पे, पे करने के बाद कंपनी के हाथ में आया टोटल प्रॉफिट। यहाँ पे देखिए total profit for the period. तो total profit for the period क्या है, तो कंपनी ने करीबन 288 करोड़ का टोटल प्रॉफिट किया, जो पिछले क्वार्टर में 277 करोड़ था, पिछले सालों में 265 करोड़ था। तो यहाँ पे देखिए कितना शानदार जंप, करीबन 10 करोड़ का टोटल प्रॉफिट कंपनी ने इस बार किया, मतलब ज़्यादा किया। पिछले अ, सालों की कंपैरिजन में करीबन अ, देखा जाए तो 15 करोड़ से भी ज़्यादा यहाँ पे।
प्रॉफिट अच्छा किया, पंद्रह पंद्रह बीस करोड़, हाँ बीस करोड़ तक कंपनी ने प्रॉफिट अच्छा किया। तो इसी हमेशा एक एस्टिमेट किया जाता है कि कंपनी किस तरीके से रिजल्ट करे और किस तरीके से प्रॉफिट करे। तो यहाँ पे जो एस्टिमेट है वो अच्छा खासा एस्टिमेट दिख रहा है। अच्छा खासा एस्टिमेट मतलब अच्छा खासा एस्टिमेट के हिसाब से कंपनी ने प्रॉफिट किया। यही चीज़ आपको देखना चाहिए क्योंकि कंपनी ने जो रिजल्ट पब्लिश किया वो रिजल्ट किस तरीके से हो रहा है वो उसी का अंदाज़ा हमेशा आपको लगाना चाहिए। तो रिजल्ट अच्छा खासा हुआ आ, मेरे हिसाब से, क्योंकि कंपनी ने ज़बरदस्त रिजल्ट पब्लिश किया, तो इसीलिए आज के दिन इस stock में एक भारी भरकम तेजी देखने को मिला और गैप अप में मार्केट में ओपन हुआ। हाँ, उसके बाद Nifty Sensex में भारी भरकम गिरावट हुआ, तो इसीलिए यहाँ पे भी गिरावट देखने को मिला है। तो मुझे लगता है इस कंपनी के ऊपर आपको लॉन्ग टर्म के लिए सोचना चाहिए, क्योंकि कंपनी के जो परफॉर्मेंस है कोई छोटा-मोटा परफॉर्मेंस नहीं, ज़बरदस्त परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि देखिए कंपनी का जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में बात करूँ तो कंपनी जो उसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो थर्टी थाउजेंड करोड़ से भी ज़्यादा है, करीबन थर्टी वन थाउजेंड करोड़ आप बोल सकते हैं। और कंपनी का करंट प्राइस जो है वो सिक्स हंड्रेड फिफ्टी वन है, क्योंकि कंपनी ने स्प्लिट किया है, इसका फेस वैल्यू एक रुपया देखने को मिला, तो इसीलिए कंपनी ने स्प्लिट करने के बाद अभी प्राइस रेंज इस तरीके से देखने को मिला है। और एक चीज़ यहाँ पे जो कंपनी का पी रेशियो है वो थर्टी एट परसेंट है, तो पी रेशियो थोड़ा सा मुझे हाई यहाँ पे देखने को मिला है। और यहाँ पे कंपनी का रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड देखिए eleven percent, return of equity सोलह परसेंट से भी ज़्यादा है। तो कंपनी का इंडस्ट्रीज पी रेशियो 32.8 है और कंपनी का जो एनुअली इनकम है वो 594 करोड़ है। हाँ, कंपनी कर्जा भी लेके बैठे हुए है। देखिए कंपनी के पास जो कर्जा है वो करीबन 9838 करोड़ का कर्जा है, मतलब कंपनी ने ज़बरदस्त यहाँ पे कर्जा भी लेके रखा है। और एक चीज़, कंपनी का जो कर्जा है आ, वो देखा जाए डेप्थ ऑफ इक्विटी के हिसाब से 2.45% का कंपनी का डेप्थ है, तो डेप्थ भी आ, अच्छा खासा देखने को मिला। और कंपनी का प्रोमोटर होल्डिंग के पास देखिए, प्रोमोटर के पास करीबन करीबन 52.3% होल्डिंग प्रोमोटर के पास है, तो प्रोमोटर भी अच्छा खासा होल्ड करके रखा। और साथ ही साथ कंपनी जो देखा जाए तो कंपनी के आ, कुछ पॉजिटिविटी कुछ नेगेटिविटी जरूर रहेंगे, हर कोई कंपनी में रहता है। तो ऑटो इंडस्ट्रीज में आप देख सकते हैं, ऑटो इंडस्ट्रीज जितने सारे मोटरसाइकिल बनाने वाला जो कंपनीज है उनमें से नंबर वन अभी फिलहाल के लिए आइचर मोटर है। देखिए आइचर मोटर एक्चुअली देखा जाए ज़्यादातर ट्रक्स और बसेस बनाते हैं। और तो टू व्हीलर में क्यों आया, क्योंकि आप सभी जानते हैं रॉयल इनफील्ड जो बुलेट है, तो बुलेट का कार आइचर मोटर ही मैन्युफैक्चर करते हैं। उसके बाद नंबर टू पोजीशन में हीरो मोटो का है, उसके बाद टीवीएस मोटर है। तो तीनों के तीनों ऑब्वियसली दिग्गज कंपनी है, तीनों ही अच्छा खासा कंपनी है। हाँ, ऑटो सेक्टर में अभी फिलहाल के लिए आपको उस तरीके से परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिलेगा, मगर आप लॉन्ग टर्म निवेश करके रखेंगे तो आपको अच्छा खासा फ़ायदा मिल सकता है। तो कंपनी के जो परफॉर्मेंस है उसके हिसाब से देखिए कंपनी आपको रिटर्न उस तरीके से नहीं दिया जिस तरीके से एक एक्सपेक्टेशन रहता है। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है देखा जाए 10 साल में करीबन 29% तक रिटर्न मिला, बहुत अच्छा है। मगर 5 साल में 9%, 3 साल में 9%, 1 साल में कुछ भी रिटर्न नहीं मिला। तो इसी बात को आपको ध्यान रखना होगा कि आप देखिए आप Stock Market में निवेश कर रहे हैं और Stock Market से पैसा कमाना कमाना चाहते हैं तो पहले आपको ये चीज़ समझना पड़ेगा कि कंपनी फ्यूचर ओरिएंटेड है कि नहीं। अगर कंपनी फ्यूचर ओरिएंटेड है और अभी वो फिलहाल के लिए आपको परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है तो भी आप उस stock के ऊपर बने रहिएगा, आपको फ्यूचर में ज़बरदस्त रिटर्न कमाने का मौका मिलेगा। तो मेरे कहने का मतलब आप समझ चुके हैं और बाकी आप खुद ही एनालिसिस भी करेंगे तो आपको भी सारे चीज़ एक एक करके मिल जाएगा। हाँ देखिए कंपनी का जो हिस्सेदारी है प्रमोटर के पास देखिए 52%। देखिए अगर कंपनी ख़राब होता तो एफ I S और डी I S जो इन्वेस्टर है ज़्यादा, जो करोड़ों का माल इन्वेस्ट करते हैं, करोड़ों करोड़ों का इन्वेस्ट करते हैं, वो खुद देखिए 12% एफ I S और 25% डी I S यहाँ पे माल उठा के रखा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि इन्वेस्टर ज़बरदस्त माल उठा के रखा, उसको पता है अभी फ़िलहाल के लिए यहाँ पे रिटर्न नहीं मिलेगा, फ्यूचर के लिए इस कंपनी में रिटर्न ज़बरदस्त देने वाला है। तो तो यहाँ का जो माने मतलब आप खुद ही जान चुके हैं कंपनी के बारे में और सारे डिटेल्स आपके सामने रख चुका हूँ। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नया stock लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।